नमस्कार आप देख रहे हैं सबकी नदर समसार मैं हूँ आपके साथ वित्याराई आए बात करते हैं आज के कुछ एहम मुद्धों पर आज होली चाइड़ पर्वे स्कूल रामपार्क लोनीं के तत्वाधान में देश का राष्ट्य पर्व गर्तंत गिवस हर्शोलास के साथ संपड हुगा पूर्वान ग्यारा बजे से पूर्वनियोज कारक्यम अनुसार दिपर जोलन उपरांत आरम किये गए कारक्यम का आगा का रंग कारक्यम के बीच नत नाटिकाएं लोग गीत आदी के कुशल प्रस्तुति करण से उपस्थिक दर्शकों का मन मोहलिया यही नहीं उन्होंने बिबिन प्रकार के पिरामिट बनाकर राष्ट ध्वज लहराई जिसे देखकर विद्याले में मौजूद दर्शकों ने दातों तरे उगली दबाली इस आउसर पर विद्याले प्राचार अर्मिंद बैसला ने मन के उद्गार ब्यक्त करते हुए कहा भारत वर्ष का नागरी खोने के नाते हमारे भी करतब बनता है कि हम विद्यारत्यों को वह सिक्षा परदान करें जिससे युवा देश को एक स्क्यूट रखने के बारे में सोचे और पढ़ लिखकर राष्ट के निर्माने में अपनी भागी डारी निभाए देखिए आज की ये रिबोर्ट आज 26 जन्वरी है गर्तंत घीवाट अवे देश में हर शोलास के साथ मनाया जा रहा है साथ में आपके अभी ग्यालिरी आज मनाया गया क्या कहना चाहेंगे सेटी के लिए क्या कहना चाहेंगे देश के हमारे देश के अंदर 26 जन्वरी मीशुपचास सवतंतरता की बाद्गे होनाया जा रहा है सवतंतरता तो अन्दरागास को में दी किंतु गंतंत नहीं हो पाया था क्यों क्योंकि सवतंतरता के बावजूद अंग्रेज यहां से चले गए अंग्रेजों के जाने के बहुत भी वह अपने देश में रहते हैं इंग्लेंड में से हमारे इसको परशाशन कर रहे हैं तो हमारे देश को ज़रूद पढ़ी कि हमारे देश के अपना इस प्रॉपका बनाये हुआ होगा है तो इस प्रॉस्ट इसको होने में दॉक्टर बीम प्राव अम्बेडिकल जिसको बनाने मुनों ने दो वर्ष ग्यार मा और अठारे जन का समय लिया यह 26 तारिक रखी भी इसी दिये गई क्योंकि देश को आजाद होने से पहले 1929 में लाहर में अधिलेशन वाता कंग्रेश का जिसमें पहले जवालल नहरू ने 1930 में देश को आजाद करने के लिए 26 जन्वरी की तारिक दिया 26 जन्वरी इसलिए शुब रहा क्योंकि उस समय सही देश को आजाद माना गया किन्तु अंग्रेशों ने हमारे उपर सुतंतरता ना देका हमको सुतंतरता तो चाहिए दी तो उसके लिए हमें 26 जन्वरी इसलिए निश्यत रखना पड़ा कि जिससे हमारे देश को देमोकरेटिक कंट्री मन जाए हमारे देश को सुतंतर बनाने में बहुत सारे बलीदानियों ने अपनी जान दी कुर्बान और ऐसे ऐसे लोग से जिनके लोग नाम नहीं जानते उनमें कैप्टर हमी फुद्देन दुर्गा भावी भीमा नाम लेना चाहूँगा लोग जानते हैं मंगल पांडे को जानते हैं लोग जानते हैं सुभाज्चा रिबोस को जानते हैं लोग जानते हैं बगल से कुछ जानते हैं लेकिन केप्टें भावी पुषी स्रेडी में इसके साथ साथ हजारों ऐसे बड़ीदानी है किनों ने अपनी जानी में उचाद कर दी इस प्रेंगे को आनवान शान देदी तुम मैं वहीं जाना चाहता हूं क्या अगर देश मनती चाहता है तो ऐसे व्यक्तियों का सवकत रहना बहुत जूरूरी है निरंतर प्रियाश जूरूरी है निरंतर प्रियाश के दौरा ही हमारा दिस आगे बढ़ पाएगा यदी विश्व की शक्ति बनना है यदी विश्व को अपने विश्व गुरू के रूप म जानना है भारत को, तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि एक जुपता रखें, धर्म अगारा का दर्म अगारा के लिवाद में ना पड़ें, हमारा जो धर्म है वो हिंदू, हिंदू या मुस्लिम या स्थेखिया इसाई नहीं, हम सब भारती हैं, हमें भारती धर्म अपनाना आज आपने मंच संचानन किया, बहुत अच्छा रहा है, क्या कहना चाहेंगे, उन प्रतिबा शाली बचों के लिए जिन्हों ने आज अनुथी प्रतिबा का प्रदर्शन करते, बहतर प्रतुति करा दिया, और देश के लिए क्या कहना चाहेंगे, अगर देश को बढ़ाना है, उनलती कराना है, तो सभी का एक साथ होना बहुत जरूरी है, और उसमें सर्व यूनिटी होनी चाहेंगे, यह है कि लोग जातिवाद को लेकर एक दूसरे के प्रति लड़ाई जगरे, यह सब तीज पिति लोगों को बनकाई, बलकि उसमें सभी को एक साथ होके आगे बढ़ने की बहुत ज़्यादा जरूरत है, नाम इश्वर्द्याई शर्मा जी, बात वहीं आती है, देश की एकता और अखंडता बरकारा रखने के लिए, देश को निर्माण करने के लिए, देश को तरक अजसे संसकार भन दाल से, उससे हमारा जएश को हन्डरड पर से, और हमारा जो देश है अजसंसकार ढालने के जिम्मे धरी है, इक बात ओफिए जरूर, गुरू से क्यान लिजिये, नाम अजसेaning दैने के लिए, पिtा शे संसकार लिजिये, पिता सेículosFM, गैंजिये, पिता प्रवना सीखिये और बाकी जो कुछ बचा उसे दुनिया से लिए आज गर्त तर्विवत का पावन परव है राष्टिय परव है ऐसा क्या कहना चाहेंगे धर्म बिराद्री और समुदाई से हटकर उन लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे जो आज भी छोटी छोटी समुद चोटी छोटी धर्मित के अंदर छोटी सोच के साथ जी रही है तो मैं यह कहना जाँगी किसी भी चीज को पर पर तरिके से अडॉक करें तो हमारा देश हमारे लोग हमारी हर्टी आगे बढ़ेगी और इसादी चीज दो हम दो देखते हैं आज कर वहमारी जोना रहेवियर से आती है आप जिस चीज को पर मौट करते हैं ठीक है जिस को आप जो भी मौटी हो उस मौटी तहरी बाद तो देश की ए मौटी होने चीजिए कि हमारे ने कीसा आगे बढ़े और देश को आगे बढ़ाने के लिए हमें अलग समुदाय अलग अलग लोगों को एक साथ लाना होगा और जब तक हम नहीं लाएंगे तब तक नहीं होगा जैसा हमने देखा कि आजादी के टाइम के पर है क्या ऐसा नहीं हो चकता कि हम हिंदू, मुसल्मान, सिख, इसाई छोड़ करके केवल और केवल भार्टी पर शकी है। सर यह बहुत जरूरी जब तक हम किसी एक समुदाय को नहीं छोड़ते हैं जब तक हम सब को अपना नहीं मानते हैं तब तक कहते हैं कि हम प्रोबेस्ट करना है तो सब को एक साथ लाना है खास तोर से उन युवाओं के लिए जो आपकी जैसी उमर के हैं उनको क्या सथ अब बुजूर्ग वो होते हैं जो हमेना किसी चीज को सिखाते हैं मार्ग दर्शन देदे हमें वो बुजूर्ग से हम मार्ग दर्शन ले अपनी देश की उननती में कारे करें आपका चहिता चैनल भारत सरकार की डिजिजिन मीडिया आचा सहीता 2021 के अंद्रवत एफसीडियन का सबस्य है हम आपनी खबरों में एफसीडियन की कोड ओफ पीठिक का पालम करते हैं एफसीडियन का सबस्य होना ही खबरों की प्रमानिक्ता है